Hello students, कैसे हैं आप लोग? तो टाइटल देखके आपको पता चली गया होगा कि आज हम अपने chemistry subject के बारे में बात करने वाले हैं तो basically chemistry को अगर मैं divide करने बैठू तो हमार पास 3 branches निकल गया आती हैं कौन-कौन सी? Physical, Organic, Inorganic तो physical और inorganic में हम बात करेंगे लेकिन basic आज हम किसके बारे में बात करने वाले हैं Organic के बारे में क्योंकि ये best time है बच्चो अगर आपने अपनी book नहीं उठाई थी अभी तक भी अभी भी आप book उठाके अपना organic 100% secure कर सकते हैं नीट 2025 में और अच्छी rank, desired rank के साथ अपना college secure कर सकते हैं चीक है, तो चले, एक बार हम physical के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं अगर physical की बात करो तो वहाँ पर conceptual question पूछा चाता है बट अगर numbers की बात करें तो numerical question के numbers दादा होते हैं as compared to conceptual question के number तो आपका क्या यहाँ पर strategy रहने बार है एक बार theory पढ़ने बहुत है conceptual question solve कर लिए बहुत है उसके बाद बस आप numerical की practice करें question solve करें theory बार-बार पढ़ने से नहीं होगा physical अब आपने numerical practice करें क्योंकि वहाँ पर बहुत मुश्किल calculation आपको नहीं दी जाती physics आप पढ़ते हैं उतनी आपको calculation आती है तो normal वह आपको formula पूछेगा formula में आप सारी values पूट करेंगे x, y, z निकाल देंगे आपका question as it is चार number आपको दे के चला जाएगा ठीक है अब हम बात करते हैं organic chemistry की तो organic हमारी ऐसी branch है जो पूरे हर एक chapter organic का आपस में कैसा है interconnected तो अगर आपको organic पढ़नी है तो आपको बिल्कुल basic से start करना बढ़ेगा organic पढ़ने से पहले आपको inorganic का एक chapter बहुत अच्छे से आना जाहिए chemical bonding पूरा chapter नहीं तो कम से कम hybridization वाला topic तो आपको बहुत ही अच्छे से आना जाहिए ताकि आप bond parameters, bond angles यह सब define कर सको ठीक है तो वहां से inorganic से मैंने कौन सा chapter बोला आपको chemical bonding अब हम बढ़ते हैं अपनी organic chemistry तो मैं आपको क्या बोल रही हूँ बजो कि आप organic chemistry में NCIT को base बनाई आपको कुछ समझ नहीं आ रहा कहां से स्टाइट करना है और ग्यानिक chemistry एकदम logical thinking पे based तो आपको sequential चलना होगा कोई भी chapter बीच में से उठा के आप नहीं पढ़ सकते और ग्यानिक आपको sequential order में जैसा NCIT ने दिया है वैसे ही proceed करना है तो वहां से आपके logical question आएंगे theory based question आएंगे sequential question आएंगे अगर एक step भी आप miss करेंगे reaction mechanism का तो दूसरे step में आप पक्का गडबड करेंगे तो sequential order बहुत धियान रखना है अब देखे ये जो मैंने बोला NCIT को base बनाएका चलना है ये किस तरीके से प्रसीड करेंगे आप लो बहुत ही अच्छा हम आपके लिए इलाज लेके आएं हमने इसी मन्त अपनी इसी चानल प्याननसर के चानल पे ही एक NCRT review series start करी थी वहां पर हमने NCRT को base बनाया था और NCRT की line by line आपको समझाई थी तो वह lecture आपको playlist में मिल जाएंगे Chemistry NCRT review के नाम से आप एक-एक lecture उठाएंगे हर एक chapter मिनिमम फाइफ आज में complete कर दिया गया है एक chapter के दो पार्ट भी हो सकते हैं एक chapter के तीन पार्ट भी हो सकते हैं but on average आपको 5 गंटे का lecture ही मिलेगा नहीं तो 4 गंटे का भी मिल सकता है अब देखें आपको उस पूरी सीरीज को कैसे follow करना है मैं आपको guarantee देती हूँ बच्चो अगर आप NCIT भी पढ़के जाएंगे ना तो आपके पूरे 100% organic chemistry के question solve होएंगे ठीक है clear है अब उस वाली सीरीज में आपको क्या-क्या provide किया गया है आपको NCIT line by line read करवाई गई है उसी से related आपको question solve कराये गए है हर एक in-text question, हर एक example solve किया गया है अब उसी topic से related, particularly previous year में पूछा हुआ question भी solve कराये होगे आपको proof दिया गया है कि NCIT से उठके कितनी बार question आया हुआ है और मोशली हर बार NCIT से ही आया हुआ है थोड़ा सा language twist होगा आपको मैंने वही पर बता दिया है कि किस तरीके से question की approach करने है कैसे language को अपने असान भाशा में समझना है किस तरीके से 4 number आपको अपने हाथ में रखने ठीक है तो उस series में आपको इतना कुछ मिलता है series को कैसे approach करना है मैंने approach लिखके दिया सबसे पहले आपको lecture देखना है आप decide कर लीजिए एक कोई भी time slot उसमें आपको बैठ के 4 गंटे वो lecture देखना है सो के देखो, बैठ के देखो कोई दिक्कत नहीं है आपको वो lecture देखना है जरूरी नहीं है वो 4 गंटे का हो 2 गंटे का भी हो सकता है, 3 गंटे का भी हो सकता है 1 गंटे का भी हो सकता है वो lecture आपको खतम किये बिना नहीं उठना अब जैसे ही lecture खतम होता है आप जैसे ही lecture खतम होगा फिर से आप उसको एक बर read करें जो भी आपके दिमाग में extra चीज़े आ रहे हैं कि मैंने lecture के दोरान सोना था बड़ मैंने लिखा नहीं तो उसको अपने notes में detailed form में लिख लेजी अब वहीं पे आप in text question solve कीजिए और example और PYQ particular एक ही topic के नीचे सब याद रखेंगे आप NCRT पढ़े ली है अब कहीं और किसी और के notes पे नहीं जाएंगे मैंने strictly लिखाए कि study your own notes जितना अपने notes से असानी होती है पढ़ने में उतना किसी के notes से असानी नहीं होती है दूसरा काम क्या है आप NCRT फिर से एक बार read कर लेनी है अब पहली बार त करने बैटे हैं तो आपको पता होगा कि कौन सा topic skip करना है कौन सा topic बार बार recall करते चलना है ताकि वो factual based question में आये तो मुझे याद हो ठीक है वो पूरी series में आपको detailed में explain कर रखा है ठीक है बहुत ही बढ़ी अब थर्ड काम है आपका कि आपको question practice करने अब ये question आप किसी भ पढ़ रहे हो जिस भी चीज का पर reference ले रहे हो वहाँ पर आपको DPP provides करी गई होंगी या फिर आपके पास कोई question bank होगा उस से उस topic से related उस chapter से related सारे question solve कर लो देखो बच्चे आपको question solving में जादा से जादा time provide करना पड़ेगा आप जब नीट के paper में बैगते होना तो आपक में हर possible question जो आने वाला है नीट में वो पहले ही देख लिया है तो दो काम हो गए एक तो मेरा concept strong हो गया उसकी application strong हो गए कि किस तरीके से question को tackle करना है दूसरा जो मेरा डर था कि need में बैठूंगा ये पूछ लिया वो पूछ लिया वो निकल लिया क्योंकि मैं इतने सारे question दे short notes prepare करें अब ये short notes और formula sheet कब काम आएगी name reactions जो आपकी होती है कब काम आएगी जब आप revision करने बैठों आपने पूरे अपने notes बार बार तो read नहीं करने क्योंकि आप question practice पर जादा time लगा रहे हो तब आपको यही short notes और formula sheets name reaction वाली sheet देखनी है एक और बहुत important काम आपको बात करना है एक test series खरीदनी है और regularly हर Sunday को test देना है अगर आपको सच में नी 2025 को पोड़ना है तो आपको कोई भी Sunday without test नहीं miss कर अगर आपका जो भी टेस्ट है जिस भी इंसिट्यूट में test हो रहा है उसका topic भी नहीं आता है फिर भी आप test देने जाओं होता क्या है कि आप एक बार test मिस कर दो एक बार test मिस कर दिया कोई भी बहाना था मैं विमार था मेरी तयारी नहीं थी अब आपको habit बन जाएगी कि अगला test मिस कर दो फिर अगला test और यह करते करते आपको फिर से भई हो जाएगा कि चलो नीट का यह attempt भी गया अब अगले साल ट्राय करें तो वहां तक बात पहुचने ही नहीं देनी है हमें हर Sunday test देते हुए चलना ठीक है अब देखे यह तो हो गए हमारी पूरी strategy कैसे आपको organic chemistry को tackle करना है अगर आपको बिलकुल नहीं आता तो basic से इस तरीके से start कर दीजिए दूसरी बात कुछ चीजों का आपका बहुत ध्यान दीजिए physics को time दीजिए बिलकुल आपको stick to syllabus मेरा एक simple कहना है stick to syllabus जितना syllabus में दे रखा है उतना ही पड़ी बिलकुल आपका need का विपर हो जाएगा उसके time उसके बाद आपको time मिलता है पड़ी जितनी books हो सकती है उतनी books बड़ी क्लियर होती है इतनी बात है दूसरा जब आप question practice करने बैठेंगे आप अपने timer के साथ बैठेंगे आपको time management में बहुत ध्यान रखेंगे आपका पूरा chemistry का section minimum 50 minutes में solve होना ही चाहे मतलब मैं minimum क्यों बोल रहे हूं maximum आपको 50 minutes ही लगने जाए बहुत जादा बोल दिया अभी आपके starting है इसलिए 50 बोल रहे है आगे ज 30 questions solve करेंगे ठीक है चलिए बहुत ही बड़ी लास्ट आपको practice बिल्कुल नहीं चोड़नी है question practice daily कितनी बोली है two hours करनी ही करनी है ये भी हमारे पास main points में से एक रहेगा तो अगर आप सच में determined है नहीं 2025 निकालने के लिए तो इन तीनों बातों का खास करके ध्यान रखेगा आपको कोई महात्मा बनने की जोड़त नहीं है जितना स्लेबस में है उतना ही पढ़िए अपने आपको टेस्ट कीजिए रोज रोज टाइमर लगा के 50 questions solve कीजिए और तीसरा question practice में कोई कमी नहीं रहनी चाहिए इतनी सारी बाते clear करने के बाद आपका बस एक काम रहता है students क आप जाएए NEED 2025 NCRT Review Series को खोलिए और फटा फट से अभी ही पढ़ने बैग जाए तो जो जो इस challenge को accept करते हैं comment section में ready करके छोड़ देना मैं समझ जाओंगी you are with me and we gonna rock this NEED 2025 examination thank you very much for joining this session thank you